हेलो गाइब, वेलकम बैक टू माइ टैल और गाइब आज मैं मैं कम्पैरीजन करूगा करण काथपुतली और रतसासन मूवी का रतसासन एक तमिल मूवी जो 2018 में रेलिज होई थी और इसकी रिमेक है काथपुतली जिसमें अक्षय कुमार है तो guys मैं इन दोनों movies का comparison करूँगा कि कौन movie ज्यादा अच्छी है तो guys शुरू करते हैं बात करते हैं इसकी story की तो story दोनों की same कोई remake movie है लेकिन guys कटपुतली movie में कुछ-कुछ situation को change किया गया है story को change नहीं किया गया है minor situation है इससे story पे कोई फर्क नहीं पड़ता है अच्छी है एक की चलिव अच्छी लगी कटपुतली में जो सरगुन मेता का रोल था लेडी ओविसर का एक बॉलीपुर मुवी में ऐसा बहुत कमी होता है लेकिन यहाँ पे सरगुन मेता ने ज्यादा बड़े पद का रोल प्ले के लिए और अक्छा कुमार को आउडर देती हुई दीखे रही है कॉलेज का जो एक टीचर था उसकी कास्टिंग मुझे कटपुतली में बिल्कुल अच्छी नहीं लगी जो कटपुतली मुवी उसमें यह नॉर्मल लगता है और इसके एक्सप्रेशन इतने अच्छे नहीं है जितने की ओरिजनल मुवी में जो एक्सप्रेशन दे रहा था टीचर जो की बहुत ज़़ा डरामना लग रहा था और ऐसा लग रहा था कि यहीं है मॉन्स्टर जो सीजर किलिंग कर रहा है तो इस चीज में कटपुतली फेल नजर आई है रत्सासन मुवी की लाश्ट में जब पता चलता है जो वो औरत मैजीसियन थी वो यह सब मर्डर नहीं कर रही है उसका लड़का से स्टोपर्स कर रहा है तो उसके बाद जितना भी लाश्ट तक दिखाया गया कि स्टोपर्स को तो वो कहीं ने कहीं हलका सा एक हॉरर लेवल पे भी ले जाती है वो मूवी लेकिन कटपुतली में ऐसा कुछ नहीं दिखाया गया है रत्सासन मुई में जो मेन लीड एक्टर था उसकी जब भानजी का मडर हो जाता है और उसी की कार में उसकी लास मिलती है तो उस टाइम में जो एक्टिंग करते हैं वो और उसकी जो लड़की का बाप था उन दोनों का भी बड़ा अच्छा लगता है कि वो छुपा लेता है बताता नहीं है लेकिन जब वो कहता है कि मुझे देखने दो तो वहाँ पर जो एक्टिंग थी जो फेस एक्सपरेशन था और जो दोनों लोग रो रहे थे उसके बाद उस ललकी की मा निकलती है तो दोनों लोग एक्टिंग थी वो मुझे तनी अच्छी नहीं लगी अक्से कुमार की और ये सीन इस मुवी की सबसे अच्छी सीन थी इसमें आपको सारे इमोशन देखने को मिलेंगे कटपुतली जो की रीमेक मुवी उसमें ये चीज गयब थी और जो रियल मुवी थी उसमें एक सस्पेंस बना हुआ था और जो बग्ग्वावन मुजिक बज़रा था वो भी बहुत ज़्यादा सस्पेंस बनाय रख रहा था बहुत अच्छा दिखा रहा था वो चीज लड़की को ढूनने जाते है लांस्त में उन से बड़े पत्गी जो लीडी ऐए ऄ요 को that वहाई लगवा देता है लेकिन एक कॉंस्टेबल होता है वह मना कर देता है कि मैं में आच के लिए जाने जीए और वह लीडी ऑफिशर को ही हदकली मेंबान देते permettre वह Constable कहता है कि sir आप जाएए आप उस लड़की को मचाएए तो रियल मूवी में दिखाया गया कि लेडी ऑफीसर हीरो को बिल्कुल भी पसंद नहीं करती थी जो भी वो काम करता था और जो भी वो क्लू लाता था केस से जुड़े वो केस के लिए जो वो लीडिंग प्रूब लाता था उसको भी मानने से वो इंकार कर देती थी कट पुत्री में ये मिस है शुरू की मूवी में तो सब कुछ ठीक है हुआली सीन में यहाँ पे कुछ अलगी दिखा दिया गया स्टोरी चेंज कर दी गई है तरगुन महता कहती है अक्षेकुमार से मेजी भी जलकी है इसलिए मैं तुम्हें पूरी छूट देती हूँ अभी तक मैंने तुमारी कोई भी बात नहीं मानी है अब तुम्हें जैसा करना है तुम कर सकते हो लेडी ऑफिसर की परमीशन थी अक्षेकुमार को तो उन्होंने केज सॉल्ब लिया लेकिन जो रत्षासन मूवी है उसमें लेडी ऑफिसर हीरो के बिल्कुल खिलाब थी तो ये स्टोरी बहुत ज्यादा मेजर चेंज कहूँगा मैं क्योंकि बहुत ज्यादा असान लग ग अक्षेकुमार से बड़े पत की लेडी ऑफिसर है तो वो करेक्टर भी मुझे ठीक लगा है व्योंकि बॉली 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 में ऐसा बहुत कमी होता है और किसी भी चीत में मुझे अच्छी नहीं लगी कटपुतिली लेकिन रत्षासन जो ओरिजिनल मूवी है ये पूरी और गाल इस वीडियो में इतना ही तो गाल मिलेंगे पर किसी नेस्ट वीडियो में